सिल्वर के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में सिल्वर में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। ये जो भी एनालिसिस रहेगा टेक्निकल बेस के ऊपर रहेगा, कोई भी इंट्राडे का रिकमेंडेशन नहीं है। ये जो एनालिसिस रहेगा कम से कम दो से लेकर तीन महीने का आपका अभी वैसे काफ़ी प्रॉफिटेबल एनालिसिस रहेगा। वैसे आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन कर सकते हो। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, कोई भी चार्जेस नहीं है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और रही बात आप डॉलर में ट्रेड करना चाहते हो तो डॉलर में भी ट्रेड कर सकते हो। One of the best broker है, one of the best broker Octa FX. Octa FX का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। आप ओनली एक हज़ार रुपये से आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो डॉलर में, और वहाँ पे कोई भी एक्सपायरी नहीं रहता। लॉन्ग टर्म आप होल्ड कर सकते हो। Long term short term, long term short term आप दोनों कर सकते हो और विदाउट एक्सपायरी से, और वहाँ पे एवरेजिंग स्ट्रेटजी भी यूज करके मिनिमम अमाउंट से आप अच्छा खासा प्रॉफिट भी गेन कर सकते हो और साथ में साथ साथ ट्वेंटी फोर आवर्स भी ट्रेडिंग कर सकते हो। लाइव मार्केट में देखोगे तो लगभग लगभग आधा परसेंट की गिरावट अभी यहाँ पे देखने को मिल रही है डॉलर इंडेक्स में। काफ़ी दिन से देखोगे तो आपको बाइंग ट्रेडिंग देखने को मिल रहा है। लगभग लगभग ये जो सपोर्ट निकल के आ रहा है ये ट्वेंटी डॉलर का सपोर्ट निकल के आ रहा है। आ, इसके पहले वाले हाई के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। इसके पहले वाला जो हाई लगा था वो कितने डॉलर का था और उस रेंज तक मार्केट ने कितने दिन तक कंसोलिडेशन किया था, और उसके बाद जो रैली देखने को मिली तो अभी कहाँ पे ट्रेड हो रहा है वहाँ पे भी डिस्कस करेंगे। और इसके पहले वाली रैली चली थी वो कितने परसेंट की रैली चली थी वहाँ पे भी फोकस करने की आ, कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे इसके पहले वाला जो लो किया था वहाँ पे अठारह डॉलर के आसपास था, वहाँ से जो रैली चली थी ऑलमोस्ट यहाँ पे अड़तीस परसेंट के आसपास रैली आपको यहाँ पे नॉन स्टॉप देखने को मिला था। तो ये जो रैली चली थी अगस्त दो हज़ार बाईस की बात है और ये लगभग लगभग फरवरी दो हज़ार तेईस तक ऑलमोस्ट छः महीने तक ये रैली नॉन स्टॉप आपको देखने को मिला था। अलग थर्टी एट परसेंट के बाद जब मार्केट के अंदर जो सिल्वर के अंदर गिरावट देखने को मिली थी वो ऑलमोस्ट यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट के आसपास आपको यहाँ पे करेक्शन भी देखने को मिला था। लग रहा था कि इस करेक्शन के बाद मार्केट के अंदर और गिरावट आएगी और लग रहा था कि एटीन डॉलर तक ये आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और जिस तरीके से रिकवरी यहाँ पे डॉलर्स में देखने को मिली तो अभी तक ये बॉटम से जहाँ से रिकवरी स्टार्ट हुई थी वहाँ से देखोगे तो ऑलमोस्ट ये थर्टी परसेंट के आसपास रैली ऑलरेडी दे चुका है। बात करेंगे आने वाले दिनों में क्या करके चलना चाहिए, सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर मैं फोकस करूंगा। देखो यहाँ पे अभी जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था वो लगभग लगभग twenty four point five zero के आसपास था, उसके ऊपर अभी ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। लगभग लगभग छब्बीस डॉलर तक इसने हाई किया था। अगेन यहाँ पे आपको वेट करना चाहिए, हो सके आने वाले दिनों में इसी रेंज के अंदर आपको कंसोलिडेशन करते हुए देखने को मिल सकता है सिल्वर। क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे देख लीजिए जिस तरीके से थर्टी परसेंट की रैली देखने को मिला तो हो सके एक साइडवे जोन में ट्रेड करते हुए भी काफ़ी दिन तक आपको देखने को मिल सकता है। अभी ये जो रेंज है ये कन्फ्यूजन रेंज है, क्योंकि क्या होता है जब मार्केट के अंदर एक नया हाई लगता है तो यहाँ पे दोनों प्रोबेबिलिटी बन सकती है, एकदम ब्रेकआउट करे छब्बीस डॉलर को और अगेन वो अट्ठाईस डॉलर तक चला जाए, या इस ये एक नया हाई बना चुका है और वो नीचे की तरफ आए। तो आप क्या कर लीजिए, इस लेवल पे कुछ भी मत करिए। जिसको फ्रेश बाय करना है वो इस लेवल पे बाय मत करिए। आप क्या करिए, छब्बीस डॉलर को ब्रेकआउट करने दीजिए, तब बाय की पोजीशन बनाइए और कम से कम अट्ठाईस डॉलर तक के लिए पोजीशन होल्ड करिए। और यहाँ से आप पोजीशन बाय नहीं करना चाहते हो और in the case market down आता है तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी बनता है तेईस dollar. In the case market यहाँ से मार्केट ब्रेकआउट नहीं करता और नीचे की तरफ आता है तो तेईस डॉलर तक आपको फ्रेश बाय की पोजीशन आप बना सकते हो। तब तक आपको क्या करना चाहिए, जो फ्रेश बाय करना चाहिए उसको वेट एंड वॉच करना चाहिए, कुछ भी नहीं करना चाहिए। अभी बात करें जो ऑलरेडी बाय पे बैठे हो, मेरे हिसाब से उसको पोजीशन एग्जिट कर लेना चाहिए। क्यों एग्जिट करना चाहिए? क्योंकि एक साइडवे जोन में होता है तो एक कन्फ्यूजन रेंज रहता है, तो बहुत दिन तक वो साइडवे जोन में ट्रेड करेगा तो आप थक जाओगे, आपकी कैपिटल भी ब्लॉक रहेगी। मेरे हिसाब से आप पोजीशन एग्जिट कर लीजिए और 23 आता है वहाँ पे ऐड कर लीजिए या ब्रेकआउट के ऊपर बाई करने की कोशिश कर लीजिए। तो आप अच्छे खासे प्रॉफिट में हो बाई साइड में, तो आप पोजीशन एग्जिट कर लीजिए। क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं? क्या डॉलर में कोई फ्रेश सेल की पोजीशन बनाना चाहते हो तो नहीं, इस लेवल पे फ्रेश की बिल्कुल सलाह नहीं है। आपको इस रेंज में बिल्कुल फ्रेश सेल नहीं करना चाहिए। आपको सेल ही करना है तो कम से कम अट्ठाईस डॉलर जाने दीजिए, वहाँ पे आप सेल की पोजीशन बना सकते हो। अभी राउंड फिगर 28 डॉलर बोलूँगा तो वही जाएगा मार्केट, तभी सेल बनोगे, ऐसा नहीं है। Twenty seven point five zero से लेके ट्वेंटी एट रेंज के कभी भी मिलता है तो आप सेल की पोजीशन ऐड कर सकते हो या फ्रेश सेल कर सकते हो। तब तक आपको मेरे हिसाब से वेट एंड वॉच करना चाहिए, क्योंकि इस रेंज के अंदर एक कंसोलिडेशन जोन बना है, ये काफ़ी दिन तक कंसोलिडेशन कर सकता है। एक साइडवे रेंज में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, इसलिए वेट एंड वॉच करिए। मार्केट को एक नया हाई लगने दीजिए, तब आप सेल की पोजीशन बना सकते हो। तो अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात, अभी जो फ्रेश सेल पे बैठे हैं, मतलब जिन्होंने ऑलरेडी सेल करके बैठे हैं और उनको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, वो यहाँ पे छब्बीस डॉलर के ऊपर क्या लगा दीजिए, स्टॉप लॉस लगा दीजिए। क्योंकि छब्बीस डॉलर के ऊपर मार्केट ब्रेकआउट करेगा तो कम से कम अट्ठाईस डॉलर तक अपसाइड के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। इसकी वजह से आपको क्या करना है, छब्बीस डॉलर का एक स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड लीजिए और डाउन साइड में जो टारगेट रहेंगे वो क्या रहेंगे, बाईस डॉलर तक रहेंगे। बात करेंगे अभी इंपॉर्टेंट बात, mcx मार्केट में काफ़ी लोग mcx मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं, तो ये जो एनालिसिस बता रहा हूँ ये सिल्वर मेगा के ऊपर बता रहा हूँ। सिल्वर मेगा को देख के आप सिल्वर मिनी माइक्रो में ट्रेडिंग कर सकते हो। लाइव मार्केट में देखोगे तो लगभग लगभग एक परसेंट की गिरावट यहाँ पे भी देखने को मिल रही है। पचहत्तर हज़ार के आसपास अभी लाइव मार्केट में ट्रेडिंग हो रहा है। दो दिन पहले एक हुआ था, बहुत ज़बरदस्त गिरावट आई थी, कंटिन्यू नॉनस्टॉप यहाँ पे दो दिन तक गिरावट देखने को मिला था। अभी यहाँ पे बड़ा सपोर्ट निकल के आ रहा है, वो इकहत्तर हज़ार के आसपास निकल के आ रहा है। मेरे हिसाब से किसी को फ्रेश बाई की पोजीशन बनाना चाहते हो तो कम से कम इकहत्तर हज़ार का वेट कर लीजिए।
या यहाँ से 77,500 का ब्रेकआउट देता है तो वहाँ पे आप बाई की पोजीशन बना सकते हो। 77,500 का ब्रेकआउट देता है तो कम से कम आपको 83,000 तक टारगेट के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। और यहाँ से मार्केट ऊपर नहीं जाता और नीचे की तरफ आता है तो 71,000 पे फ्रेश बाई की पोजीशन बना सकते हो। तब तक आपको फ्रेश बाई की पोजीशन नहीं बनाना है। जो ऑलरेडी बाई पे बैठे बिल्कुल पोजीशन यहाँ पे एग्जिट कर लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि अभी एक रेजिस्टेंस है और एक साइडवे जोन में ट्रेडिंग कर रहा है, किसी को नहीं पता मार्केट अपसाइड जाएगा या नीचे जाएगा। जब भी एक साइडवे ट्रेडिंग करता रहता है, 2 से लेकर 3 दिन तक वेट करता रहता है, तो आपकी बाई की पोजीशन है वो एग्जिट भी कर लीजिए और आपके पास सेल की भी पोजीशन है वो पोजीशन होल्ड करिए और विद the stop loss of 77,500। आप सेल पे बैठे हो बिल्कुल सेल की पोजीशन होल्ड कर सकते हो 71,000 टारगेट के लिए, लेकिन ध्यान में रखिए 71,000 टारगेट तभी आपको रहेगा अप्लीकेबल जब तक ये 77,500 के ऊपर नहीं जाता। जिस दिन 77,500 के ऊपर जाएगा तो आपको क्या करना है, सेल की पोजीशन एग्जिट कर लेना है और फिर आपको बाइक के ऊपर बैठना है। क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं, इस लेवल पे सेल की पोजीशन नहीं बनती है। एक साइड वे ट्रेडिंग कर रहा है, मार्केट के ऊपर की तरफ 83 के आसपास या 82 के आसपास जाता है तब एक सेल की पोजीशन बना सकते हो। यह मार्केट यहाँ से ब्रेक डाउन करे 71,000 के लेवल के नीचे तभी आप सेल की पोजीशन बना सकते हो। ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में सिल्वर मेगा के ऊपर। ये जो भी एनालिसिस बताया होल्डिंग बेस में बताया, कोई भी इंट्राडे का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।